Hello students, how are you? कैसे हैं आप? Today in this video we will do present continuous. Present continuous पढ़ेंगे हम। जैसे कि अगर आपने मेरी टेंस की वीडियो देखी हो जिसमें मैंने आपको पूरे टेंस एक ही वीडियो में आपको समझाए थे, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, और उनके सभी सभी के फॉर्म्स मैंने आपको जो समझाए थे एक ट्रिक से, तो इसमें भी वही मैं आपको सेम रिपीट कर रही हूँ। Present Continuous, कंटिन्यूस का मतलब ध्यान रखिए V one I N G. जहाँ आपको कंटिन्यूस नज़र आ जाए वहाँ आपने अप्लाई करना है V one plus I N G. Either it belongs to the present, past और फ्यूचर, ठीक है। जहाँ पे कंटिन्यूस हो वहाँ पे आपने V one plus I N G apply करना है, ठीक है। अब बात करेंगे प्रेजेंट की। प्रेजेंट में आपको क्या लगाना होता है यहाँ पे, is are am. Clear. Now first of all I would like to say the definition. चलिए सबसे पहले डेफिनेशन को रीड करते हैं। So this is a definition given in your book. The present continuous tense forms talks about an action that is going on in the present. वह काम, एक्शन मीन्स होता है काम, वह काम जिसके बारे में क्या बात कर रहे हैं जो अभी काम चल रहा है, प्रेजेंट में चल रहा है, ठीक है, तो उसको Present Continuous Tense कहते हैं। क्लियर। तो चलिए ये मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। यहाँ पे मैंने आपको बोर्ड में एक्सप्लेन किया हुआ है। जैसे Present Continuous Tense है, प्रेजेंट कंटिन्यूस का मतलब मैंने बताया V one plus I N G, ठीक है। प्रेजेंट की जब हम बात कर रहे हैं, जब आप रेगुलर प्रेजेंट हैं क्लास में, तो आपकी पोजीशन क्या होगी, again the same thing, V one first position होगी, ठीक है। सेंटेंस फॉर्मेशन हमारा वही है, subject will be come in the on the first place, ठीक है, देन हेल्पिंग वर्ब, देन उसके बाद प्रेजेंट है इसलिए वी वन आएगा और कंटिन्यूस है इसलिए आई एन जी अप्लाई होगा, और ऑब्जेक्टिव प्लेस पे object will be at last place. Now come here, there are three types of sentences, affirmative होते हैं, नेगेटिव होते हैं, इंटेरोगेटिव होते हैं, ठीक है। सेंटेंस फॉर्मेशन वही है, सब्जेक्ट, देन हेल्पिंग वर्ब और वर्ब, देन ऑब्जेक्ट। क्लियर। तो सब्जेक्ट अगर आपका राम है, सिंगुलर है तो इज आएगा। Writing a letter, write, write क्या है आपका वी वन और आई एन जी लग जाएगा तो राइटिंग बन जाएगा, देन अ लेटर, ठीक है। इसी को हम नेगेटिव में कैसे कन्वर्ट करेंगे, नेगेटिव में कैसे कन्वर्ट करते हैं, subject, helping verb, then not, V one plus I N G plus object. तो the sentence will be Ram is not writing a letter. Clear. Interrogative when we ask a question, जब हम किसी से क्वेश्चन पुट आउट करते हैं तो हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे ध्यान रखिए, मैंने मेंशन किया हुआ है नीचे, हेल्पिंग वर्ब है आपका इज आर एम, ये आपका प्रेजेंट में यूज होता है और पास्ट में यूज होता है was were. Clear, past continuous में। तो helping verb will come in the first place in interrogative sentences, then subject, then V one plus I N G plus object plus at the last question mark we have to apply. तो is Ram writing a letter.
Now come back on your page. चलिए Present Continuous Tense का अब आप देखिए यहाँ पे गिवन है pictures, some pictures given, you have to write according to the pictures sentence here. Picture के अकॉर्डिंग आपको सेंटेंस लिखने हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, फर्स्ट पिक्चर में देखिए the children are baking a cake, ठीक है। और आप से in the second way you can write also the children are pouring the milk, clear. Pouring को अंडरलाइन करेंगे because it belongs to V one plus I N G, it's already given in exercise A one. A one में आपको ये गिवन है, ये देखिए नीचे क्या दिया हुआ है, underline the rowing words in the sentences that you have just wrote, ठीक क्लियर। सेकेंड में है the girl, देखिए आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे, डक नजर आ रही है जो कि फीड कर रही है, खाना खा रही है, ठीक है। तो the girl is feeding the animal, ठीक है। तो गर्ल क्या है, वो खाना खिला रही है डक को। The animal is eating the food grain also you can write, clear. चलिए थर्ड पिक में देखते हैं, the children are playing in snow, तो प्लेइंग आएगा यहाँ पे we verb आपका, और the children are enjoying in winter, enjoying is your verb, ठीक है। अब देखिए फोर्थ पिक में आपको क्या नजर आ रहा है, the girl is dancing, the girl is posing, clear. Now come to the exercise. अब बी ए हमारा हो चुका है, अंडरलाइन करना था आपको और साथ के साथ मैंने आपको अंडरलाइन करके दिखा दिया है। चलिए बी पार्ट पे आते हैं। देखिए सेकंड पेज पे गिवन है definition, this is already done, ये वही है जो मैंने आपको बोर्ड पे एक्सप्लेन किया था। बी में दिया हुआ है आपका, जो भी आपने सेंटेंस लिखे हैं उसमें टू बी की फॉर्म आपको लिखनी है, ठीक है, और वर्ब और I N G लगाना है। तो जैसे कि हमने सेंटेंस में यूज़ किया था, आर आपकी टू बी की फॉर्म है, ठीक है, बेक आपका वर्ब है और उसमें I N G, तो बेकिंग हो गया, फीडिंग हो गया, प्लेइंग हो गया, डांसिंग, और is R M आपका क्या है, ये हमने यहाँ पे टू बी की फॉर्म यूज़ की है। चलिए now come to the C part here, fill in the blanks paragraph given below with the Present Continuous Tense. जो भी आपका ब्रैकेट में गिवन है, you have to apply according to the V one plus I N G continuous tense, जैसे कि एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। तो have given है तो दे के साथ हमेशा, क्योंकि इस सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में हमने पढ़ा था, अगर आप देखना चाहें तो subject verb agreement video search मार सकते हैं बाय Rani sharma करके, एक्सरसाइज विद आंसर्स, ठीक है। Subject verb agreement exercise with answers, उसमें हमने पढ़ा था कि अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हेल्पिंग वर्ब भी सिंगुलर होगा, और सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो helping verb also will be plural. तो they are having होगा, they are, ना कि दे is कभी भी नहीं आता आपका, ठीक है। तो they are having I N G लग जाएगा इसमें। They are discussing, because discuss given है ब्रैकेट में तो डिस्कसिंग हो जाएगा। They are thinking again I N G लगेगा। देखिए सारी जगह मैंने I N G लगाया है, कंटिन्यूस में I N जी ही लगता है, V one plus I N G, ठीक है। They are doing, Mrs Pandey is standing and talking, ठीक है, are listening, is nodding, is taking, are clapping, are rising और are coming. Clear. Now come to the next page.
चलिए मैंने आपको सभी बातें एक्सप्लेन कर दी है। We must remember that we do not use the simple present to talk about action that are going on in the present. For such action we use the present continuous tense. जो एक्शन चल रहा है आपका प्रेजेंट में चल रहा है, हम उसको सिंपल प्रेजेंट नहीं कहेंगे, हम उसको क्या कहेंगे? Present Continuous Tense. ठीक है, Present Continuous Tense के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ। और डू के साथ प्रेजेंट हमेशा जो है वी वन अप्लाई होता है। I do my homework every morning, जो हम रेगुलर टास्क में कर रहे हैं अपना, वो आपका Present Continuous Tense से बिलोंग करता है। क्लियर। चलिए डी में दिया हुआ है आपका again V one plus I N G apply होगा। ठीक है, तो वाटर गिवन है, तो यहाँ पे कंटिन्यूस नहीं बोला आपको, सिंपल प्रेजेंट और प्रेजेंट कंटिन्यूस में से दोनों में से कोई भी अप्लाई हो सकता है। तो जो हम रेगुलर टास्क कर रहे हैं वो आपका सिंपल प्रेजेंट में होगा। ठीक है, जो आपका चल रहा है काम प्रेजेंट में वो प्रेजेंट कंटिन्यूस कहलाएगा। क्लियर। तो देखिए यहाँ पे usually the gardener waters the plant, मैंने आपको समझाया था, मेरी प्रीवियस वीडियो अगर आप देखना चाहें उसमें भी मैंने समझाया, आपको एक्सप्लेन किया है। प्रेजेंट सिंपल Present Tense, ठीक है, या प्रेजेंट इंडेफिनिट आप सर्च मार सकते हैं, simple Present Tense exercise with answers by Rani sharma। तो उसमें मैंने आपको बताया वी वन एस और ई एस अप्लाई होता है, कहाँ होता है वो आप प्लीज़ वहाँ जाके देखिए विद अ सिंगुलर और प्लूरल के साथ, ये आपको वहीं जाके पता चलेगा। तो यहाँ पे आपका सब्जेक्ट आपको देखना पड़ेगा, the garden आपका क्या है। ठीक है, सिंगुलर है तो यहाँ पे एस और ई एस अप्लाई होगा, because he she it के साथ अगर याद हो तो मैंने आपको बताया था एस और ई एस अप्लाई होता है, तो वाटर्स आएगा। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे है so I am watering the plant, यहाँ पे कंटिन्यूस आएगा because here I am watering according to the sentence, here continuous, we are talking about the continuous tense. Clear. My father works, यहाँ पे वर्क्स आएगा इन इंग्लैंड के, मेरे पापा जो है वो इंग्लैंड में काम करते हैं। Clear. Right now he is working, अब कहाँ पे काम कर रहे हैं? सिंगापुर में। ठीक है, because his company has sent him there, क्योंकि उनकी कंपनी ने वहाँ उन्हें भेज दिया है। क्लियर। तो जो कंटिन्यूस में होगा वो आपका V one I N G होगा, जो रेगुलर टास्क होगा वो आपका we one होगा, और with according to the singular और प्लूरल के साथ हम उसमें एस और ई एस अप्लाई करेंगे। क्लियर। देखिए थर्ड में आपका रेन्स आएगा। ठीक है, first of all to do yourself, then recheck your answers from this video. It is raining होगा यहाँ पे। ठीक है, गोज आएगा फोर्थ में, यहाँ पे इज होगा आपका और गोइंग, then यहाँ पे टॉक और talking. Clear. Now come to the E part here, choose the correct option from the statement given below. चलिए कौन सा करेक्ट है? Yes, I am writing because it's belongs to the continuous tense. Parvesh is lying, देखिए कंटिन्यूस की बात कर रहे हैं, Parvesh is lying in the bed at the moment. Come to the next page. Third में आपका I am staying आएगा, Peter is working, my brother sister are cooking, oh no look what he is wearing. ठीक है, Don't turn off the television, I am watching it. I can hear Jane, she is coming. Clear? So hope you understood these answers very well. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ और विद आंसर्स के साथ मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। Don't forget do like, share and subscribe my channel. Thank you for watching this. Bye bye to all.